Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हम सभी ने एनिमल्स के बारे में तो बहुत कुछ सुना है। कुछ एनिमल्स वाइल्ड होते हैं तो कुछ एनिमल पेट एनिमल्स होते हैं, लेकिन क्या वो अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर सकते हैं? क्या उनके मन में भी ऐसी चीजें होती है कि उन्हें एक बहुत अच्छी वाइल्ड लाइफ चाहिए? तो चलिए फिर ऐसी ही एक रियल स्टोरी के बारे में मैं आप सभी को बताती हूँ, जो कि एक गोरिल्ला पे बेस्ड है, जिस मूवी का नाम है the one and only Ivan. Guys, ये मूवी 2020 में रिलीज हुई है। मूवी की स्टार्टिंग एक गोरिल्ला से होती है जो कि अपना नाम आइवन बताता है और इसी के साथ बताता है कि एक मॉल के अंदर उनका टेंट लगा हुआ है। इसे हम सर्कस तो नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स अपना शो दिखाते हैं और वो अपने शॉप का हेडलाइनर है, यानी कि उसी की बदौलत ये पूरा शो चलता है। उसे अपनी जॉब से बहुत प्यार है। जिसके बाद में आइवन सभी को इंट्रोड्यूस करता है कि यहाँ जो रिंग मास्टर है उसका नाम मैक है। वो सभी के साथ में बहुत अच्छा बिहेव करता है और मैं उसके साथ काफी टाइम से रहता हूँ। सबसे पहले आती है थेल्मा, जो कि एक मैकवी है, जिसके बाद में हेनरिटा, जो कि एक बेसबॉल खेलने वाली चिकन है। इसके बाद में फ्रैंकी, जो कि एक सील है और बहुत ही अच्छी तरीके से बॉल को बैलेंस करता है। यहाँ पे एक रैबिट है जो कि फायर ट्रक चलाता है, जिसका नाम मर्फी है। और इसके बाद आती है हम सब लोगों में से सबसे मैच्योर, जिसका नाम है स्टेला। ये यहाँ की सबसे पुरानी और इंटेलिजेंट एलिफेंट है। यहाँ पे स्टेला की हेल्प करने के लिए मैक की एक पेट जिसका नाम स्निकर्स था। स्टेला और स्निकर्स में बहुत अच्छी फ्रेंडशिप थी और इसी के साथ इनकी कोऑर्डिनेशन का कोई जवाब नहीं था। जिसके बाद में आते हैं last but not the least, the one and only Ivan. Ivan यहाँ पे बताता है कि यहाँ एक छोटी सी लड़की आती है जिसका नाम जूलिया है। इसके फादर यहीं पे काम किया करते हैं। न जाने उसे क्यों मेरे पास ही बैठना पसंद है और वो मुझे हमेशा अपनी पेंटिंग्स दिखाया करती है। जिसके बाद में जूलिया के फादर और मैक आपस में बात किया करते हैं कि अगर हमें कमाना है तो हमें इन जानवरों के साथ काम करना ही पड़ेगा। यहाँ मैक के साथ एक डॉग भी रहता है जो कि काफी अनहाइजीन था, लेकिन फिर भी उसे आइवन के साथ रहना बहुत पसंद था। आइवन यहाँ पे डॉग को बताता है कि शो के अंदर मैं बहुत मेहनत करता हूँ, उसके बावजूद भी यहाँ कुछ ज्यादा क्राउड नहीं आ रहा है। स्टेला भी आइवन से बात करती है और कहती है कि एक टाइम था जब यहाँ पे दिन के तीन शो हुआ करते थे और आज एक टाइम है कि दिन का एक शो होता है और उसमें भी पब्लिक नहीं आती है। आइवन खुद से और स्टेला से प्रॉमिस करता है कि मैं ये सारी चीजें बदल दूंगा और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करूंगा, लेकिन फिर भी शो के ऊपर कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है। एक दिन जूलिया आइवन के लिए एक शीट लेके आती है और इसी के साथ अपने पुराने क्रेयॉन्स भी लेके आती है। वो आइवन को कहती है कि मुझे पता है कि तुम ड्राइंग तो नहीं करते, लेकिन मेरे पास ये यूं ही रखे थे। जूलिया के जाने के बाद ये डॉग आइवन के ऊपर बहुत हंसता है कि तुम्हें पता भी है कि इसका क्या करना है। तो आइवन कहता है कि तुमसे तो ज्यादा ही पता है कि ये क्रेयॉन्स है। यहाँ पे मैक इस बाहर वाले डॉग से बहुत परेशान था, इसी कारण वो अपने गार्ड को कहता है कि इसे बस यहाँ से निकाल दो, लेकिन आइवन हमेशा इस गार्ड को डरा दिया करता था, जिसके बाद में ये डॉग कहीं भी नहीं जाता था। उसी रात आइवन उस शीट पे एक बीटल को ड्रॉ करता है।
जिसे ये डॉग पहचान भी नहीं पाता कि आखिर आइवन ने क्या ड्रॉ किया है। अगली सुबह मैक अपने एक कलीग से मिलता है जो कि इस मॉल को खाली करके जाने वाला था। फिर अगला दिन होता है और फिर से यही रिंग मास्टर यहाँ पे शो परफॉर्म करता है और ऐसे ही रोज ये शो चलता रहता है, जिसके बाद में एक दिन जूलिया आती है और आइवन को ड्राइंग दिखाती है जिसमें उसने डॉग को ड्रॉ किया था और इसके बाद में उसने इस डॉग का नाम बॉब रख दिया। जूलिया कहती है कि हर किसी का एक नाम होना चाहिए। यहाँ पे जूलिया देखती है कि आइवन ने ड्राइंग की है और वो अपने डैड को भी बताती है। अगली सुबह बॉब यहाँ पे टाइम दे के पहुंच जाता है स्निकर्स के रूम में, क्योंकि स्निकर्स अपने कमरे में नहीं थी, जहाँ बॉब को जाने के बाद बहुत खुशी मिलती है क्योंकि वहाँ एकदम सॉफ्ट पिलो रखा था और इसी के साथ स्निकर का फूड भी रखा था। स्निकर जब यहाँ आती है तो वो बॉब को एक सीक्रेट बात बताती है और कहती है कि आज हमारा शो ऑफ है। बॉब पूछते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, तो स्निकर बताती है कि कोई न्यू एनिमल यहाँ पे आने वाला है, लेकिन तुम ये बात किसी को भी मत बताना। लेकिन बॉब के पेट में कहाँ कोई बात रहने वाली थी, वो जाके सारे एनिमल्स को बता देता है कि यहाँ कोई नया एनिमल आने वाला है। सभी एनिमल सोचते हैं कि क्या हम काम अच्छा नहीं कर रहे हैं, कहीं हमें रिप्लेस तो नहीं कर दिया गया है। जिसके बाद एक बड़ा सा ट्रक ओपन होता है और वहाँ जब मैक जाता है तो वो काफी दूर गिर जाता है। तब यहाँ के सबसे इंटेलिजेंट एनिमल को लाया जाता है, यानी कि स्टेला को। स्टेला जब ट्रक में जाती है तो वहाँ से एक छोटी सी ट्रंक बाहर आती है, यानी कि एक बेबी एलिफेंट। देखते ही देखते सभी इस छोटी क्यूट एलिफेंट को बहुत पसंद करने लगते हैं। मैक यहाँ पे इस छोटी बेबी एलिफेंट का नाम रूबी बताता है। आइवन को रूबी बिल्कुल पसंद नहीं थी। यहाँ रात होने पे रूबी सभी को परेशान करने लग जाती है क्योंकि वो सो नहीं पा रही थी, उसे भूख लग रही थी। आइवन रूबी की बातों पे बिल्कुल ध्यान नहीं देता है और अगली सुबह सो जाता है। जिसके बाद में अगली सुबह मैक ने इस शो के शो स्टॉपर बदल दिया था, यानी कि इस शो की न्यू हेडलाइनर रूबी बन चुकी थी। सभी इस छोटे बेबी एलिफेंट को देख के बहुत खुश थे। हालांकि अब तो मैक का शो भी अच्छा चलने लग गया था। जूलिया जब रूबी से मिलने आती है तो उसे दिखता है कि स्टेला ने अपने एक पैर को ऊपर कर रखा है, इसी कारण वो अपने फादर को बुलाती है जिनका नाम जॉर्ज था। यहाँ पे जॉर्ज मैक को बुलाता है कि आइए देखिए जरा स्टेला को क्या हुआ है। मैक यहाँ पे स्टेला के पैर को चेक करता है लेकिन उसे सब कुछ ठीक मिलता है, इसी कारण वो स्टेला को बस रेस्ट करने के लिए कहते हैं। रात होने पे फिर से रूबी जग जाती है और स्टेला से बातें करने लगती है कि आप मुझे कहानी सुनाइए। जिसके बाद में स्टेला अपनी कहानी रूबी को सुनाती है कि यहाँ पे सारे इंसान बुरे नहीं हैं, कुछ इंसान अच्छे भी हैं। काफी टाइम पहले जब मैं वाइल्ड फॉरेस्ट में रहा करती थी तो मैं एक बहुत बड़े खड्डे के अंदर गिर गई थी, लेकिन तभी वहाँ पे एक जूलिया जितनी बच्ची थी उसने वहाँ के सारे गाँव वालों को बुलाया और उन सब ने मुझे बचा लिया। लेकिन बॉब यहाँ पे रूबी को हमेशा यही कहा करता था कि इंसान तो बुरे ही होते हैं, लेकिन इसी कारण देखो हम सब लोग केज के अंदर हैं। अगली सुबह मैक और जॉर्ज देखते हैं कि स्टेला की अभी भी तबीयत ठीक नहीं हुई है, तो आज रूबी को अकेले परफॉर्म करना पड़ेगा। जहां रूबी मना करती है कि मुझसे ये नहीं हो पाएगा, रूबी ने आज तक कभी अकेले परफॉर्म नहीं किया है। सभी उसे मोटिवेट करते हैं और कहते हैं कि तुम्हें ये करना ही पड़ेगा। अब जब शो का टाइम आ चुका था तो रूबी बाहर ही नहीं आती है। आइवन रूबी के पास जाता है और उसे बोलता है कि तुम्हें ये करना पड़ेगा, वहाँ तुम्हें सब लोग बहुत प्यार से देखेंगे और तुम्हें वो लोग बहुत प्यार करते हैं। जिसके बाद रूबी बाहर आती है और खुद का परफॉर्मेंस देती है। यहाँ पे अगले दिन फिर रात होती है और रूबी फिर से आइवन से बातें करने लगती है।
जिसके बाद में वो उसे अपनी स्टोरी के लिए कहती है, लेकिन बॉब बीच में ही आ जाता है और बोलता है कि चलो मैं तुम्हें स्टोरी सुनाता हूँ। एक बार एक इंसान था जो कि मुझे ब्रिज से गिरना चाहता था, मैं बच गया और स्टोरी खत्म हो गई। तो रूबी कहती है कि ऐसे कैसे इतनी जल्दी स्टोरी खत्म हो गई, आपने मुझे अच्छे से स्टोरी नहीं सुनाई। जिसके बाद में आइवन कहता है कि चलो तो फिर तुम्हें मैं मेरी स्टोरी सुनाता हूँ। आइवन कहता है कि आज से बहुत पुरानी बात है, जब मैं डायपर पहना करता था, मेरे आसपास इंसान थे, उन्हीं के बीच में मैं बड़ा हुआ, वो मुझे अपने साथ हर जगह लेके जाते थे, सभी लोग मुझे बहुत प्यार किया करते थे, लेकिन आखिर जानवर तो जानवर ही होता है, वहाँ मैं कुछ ना कुछ गलत कर दिया करता था। इसी कारण मैक की वाइफ इन चीजों से परेशान हो गई और वो हमेशा हमेशा के लिए हमें छोड़ के चली गई। जिसके बाद मैक मुझे इस मॉल में ले आया और तब से मैं अब तक यही हूँ। ये सारी कहानी सुनते सुनते तो रूबी सो ही गई थी, लेकिन तभी यहाँ स्टेला आइवन को अपने पास बुलाती है और उसे कहती है कि रूबी अभी बहुत छोटी है, उसकी बहुत सारी लाइफ बाकी है और मैं नहीं चाहती कि उसकी लाइफ यहाँ पे निकले, तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम उसे बाहर लेके जाओगे। जहाँ आइवन स्टेला से प्रॉमिस करता है कि मैं उसे जरूर एक दिन खुला आसमान दिखाऊंगा। जिसके बाद में स्टेला की तबीयत खराब होने से वो वहीं पे मर जाती है। गाइस ये बहुत इमोशनल सीन था कि कैसे जानवर एक बंद पिंजरे में ही मर जाते हैं, जिसके बारे में कभी किसी को पता नहीं चलता। अगले दिन सारे जानवर बहुत सैड थे क्योंकि स्टेला उन लोगों को छोड़ के चली गई थी। वहीं मैक आता है रूबी से बात करने के लिए कि चलो अब हम लोग कल से प्रैक्टिस करेंगे। रात होने पे बॉब आइवन से पूछता है कि आखिर तुम्हें क्या हुआ है, जहाँ आइवन कहता है कि मुझे स्टेला का प्रॉमिस निभाना चाहिए था, मैं आखिर उसका प्रॉमिस नहीं निभा पाया। अगले दिन सुबह होते ही मैक ने बिल्कुल देरी नहीं की और वो रूबी के साथ में परफॉर्मेंस करने की तैयारी करने लगा, लेकिन रूबी इतनी छोटी बेबी एनिमल थी कि वो इतनी सारी चीजें एक साथ में नहीं सीख पा रही थी, वो बहुत थक चुकी थी। आइवन यहाँ पे गुस्सा करने लगता है जिसे मैक देख रहा था। जूलिया यहाँ पे मैक को मना करती है कि वो थक चुकी है, आप उसे मत सिखाइए। जॉर्ज भी मना करता है, लेकिन मैक बात मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि तभी यहाँ पे रूबी मैक के मुंह पे वॉमिट कर देती है। ये सारी चीजें देख के सभी हंसने लगते हैं। यहाँ पे अब आइवन के दिमाग में एक प्लान आता है कि अगर उसे बाहर निकलना है तो मेहनत खुद ही करनी पड़ेगी, जिसके बाद में वो एक की को ड्रॉ करता है कि जूलिया जरूर उसकी बातें समझ जाएगी। अगली सुबह जूलिया जब ये सारी पिक्चर्स देखती है तो वो बहुत हैरान हो जाती है। इसी कारण वो जॉर्ज और मैक को दिखाती है कि देखो ये सब कुछ आइवन ने ड्रॉ किया। जिसके बाद में अब तो मैक के पास फिर से नया प्लान आ जाता है कि वो शो को अच्छा बनाने के लिए सभी को ये न्यूज देगा कि एक गोरिल्ला जो कि ड्रॉ कर सकता है। देखते ही देखते हर जगह ये न्यूज स्प्रेड हो जाती है कि ये गोरिल्ला ऐसा है जो कि ड्रॉ करेगा। शो स्टार्ट होता है और मैक आइवन के लिए अनाउंसमेंट करता है, लेकिन आइवन को इस चीज पे गुस्सा आ रखा था कि आखिर मैक ने ऐसा क्यों किया। वो मैक का मजाक उड़ा देता है और कुछ भी ड्रॉ नहीं करता है, जिसके कारण मैक आइवन से बहुत गुस्सा होता है और बोलता है कि तुम्हें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। साथ ही साथ उसे बॉब दिख जाता है, जिसे मैक अपने गार्ड को कह के बोलता है कि आज की आज इसे बाहर निकालो, नहीं तो मैं तुम्हें बाहर निकाल दूंगा। रात होने पे ये गार्ड बॉब को बाहर निकालने की सारी प्लानिंग कर चुका था। उसे लगता है कि आइवन सो रहा है, इसी कारण वो केज के अंदर आ जाता है, लेकिन देखते ही देखते यहाँ पे तो आइवन नीचे उतर चुका था, जिसे देख के गार्ड बुरी तरीके से डर गया और वहीं पे बेहोश हो गया।
आइवन वहाँ से बाहर निकलता है बॉब के साथ और गार्ड को ही केज में बंद कर देता है, जिसके बाद वो सारे एनिमल्स को वहाँ से फ्री करता है और बाहर निकाल लेता है। लेकिन वहाँ तो मेन डोर पे लॉक लगा था, तो बॉब कहता है कि तुम एक गोरिल्ला हो, तुम में 400 पाउंड्स की पावर है, इसे तोड़ क्यों नहीं देते हो? आइवन यहाँ पे एक झटके के अंदर ही इस डोर को तोड़ देता है। सायरन बजना शुरू हो जाते हैं। तब तक सारे एनिमल्स बाहर निकल चुके थे। ये सभी दूसरी तरफ के फॉरेस्ट में आगे बढ़ने लगते हैं और बहुत खुश थे कि फाइनली हम लोगों को खुला आसमान मिल गया। रास्ते में जाने से पहले मर्फी का ट्रक एक जगह अटक जाता है, तभी आइवन उसे उठा लेता है और उसकी जान भी बच गई थी। कुछ दूर आगे जाने के बाद इन्हें पता चलता है कि ये एक वाइल्ड फॉरेस्ट में नहीं है बल्कि एक पार्क में है। सामने तो पूरा शहर खुला पड़ा है, तो आखिर हम लोग कहाँ जाएंगे? हम लोग यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं रह सकते हैं। मैक को भी पता चल चुका था कि सारे जानवर बाहर चले गए हैं, इसी कारण वो इन्हें ढूंढते ढूंढते पहुंच जाता है और आइवन से बात करने लगता है कि क्या तुम्हें लगता है कि ये सारे एनिमल्स के साथ तुमने भाग के अच्छा काम किया है? तुम लोग बिल्कुल भी सेफ नहीं हो, तुम्हें कुछ भी हो सकता है, इसलिए मेरी बात मानो और वापस से चलो। मैक की बात मान के आइवन और सारे जानवर वापस से चले जाते हैं। यहाँ पे जॉर्ज रात में ही आ गया था, इसी कारण मैक कहता है कि अच्छा हुआ जो तुम आ गए और अब ये न्यूज किसी को नहीं पता चलनी चाहिए। रात होने पे सभी बहुत ज्यादा अपसेट हो चुके थे, जिसके बाद में आइवन अपनी पूरी स्टोरी सुनाता है बॉब को। वो बहुत छोटा था तब वो मड से खेला करता था, हर टाइम बस उसे पेंटिंग करना पसंद था। आइवन के फादर एक बहुत बड़े गोरिल्ला थे, वो चाहते थे कि आइवन एक बहुत स्ट्रॉन्ग गोरिल्ला बने, लेकिन आइवन ने ये चीजें कभी सीखी ही नहीं। वो अपनी बहन जिसका नाम टैग था उसके साथ में खेला करता था। एक दिन की बात है जब हर जगह सन्नाटा हो गया और देखते ही देखते यहाँ पे बहुत सारे हंटर्स आ गए। मेरे फादर ने मुझे बचाने की कोशिश की और एक सेफ प्लेस पे रख दिया, लेकिन उन हंटर्स ने मेरे फादर को मार दिया। आइवन ये बातें कहते हुए बहुत इमोशनल हो चुका था। इसी के साथ वो बताता है कि वहीं से मुझे मैक लेके आया था। जिसके बाद अगली सुबह हो चुकी थी और सब जने अपने शो के अंदर परफॉर्म करने के लिए प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं। यहाँ जूलिया आइवन के सामने एक ड्राइंग बनाती है जिसमें वो बताती है कि ये मेरी मॉम है जो कि हमसे बहुत दूर है और मैं अपनी मॉम से बहुत प्यार करती हूँ। जहाँ पे आइवन को भी याद आता है कि कैसे वो ड्राइंग किया करता था, आखिर उसमें जब इतना टैलेंट है तो वो कुछ कर क्यों नहीं रहा है। यहाँ जूलिया आइवन के लिए कलर्स लेके आई थी, वो कलर जिससे वो हैंड पेंटिंग कर सकता था। और अब यहाँ पे आइवन को पता चल चुका था कि आखिर उसे क्या करना है। वो पूरी रात जगता है और पूरी रात बैठ के पेंटिंग करता है। अगली सुबह बॉब उससे पूछता है कि तुम आखिर कर क्या रहे हो। इसी के साथ मैक अपने शो के लिए तैयार होता है, सभी को टिकट्स देता है, लेकिन तब तक यहाँ रिपोर्टर भी आ चुकी थी क्योंकि ये न्यूज आई थी कि सारे एनिमल्स भाग चुके थे। तो मैक कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, अगर आपको ऐसा लगता है तो हमारे नेक्स्ट परफॉर्मर्स ये सारे एनिमल ही है, अगर ये भाग गए होते तो शो में कैसे आते। मैक यहाँ पे रिपोर्टर को इन्वाइट करता है और इसी के साथ जॉर्ज को कहता है कि ये रिपोर्टर यहाँ पे आई है, ध्यान रखना कि ये कुछ गलत बात ना कह दे। आज जूलिया को काम मिला था लाइट संभालने का।
देखते ही देखते पूरा शो स्टार्ट होता है, सारे एनिमल्स अपनी परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन यहाँ पे सभी को आइवन ने चौंका दिया था क्योंकि उसने एक बहुत ही सुंदर हैंड पेंटिंग की थी जो कि एक नेचर की थी। मैक को तो यहाँ पे सभी की वाहवाही लूटनी थी, लेकिन ये चीज जूलिया समझ चुकी थी कि आइवन को अब यहाँ पे नहीं रुकना है, उसे अपने घर जाना है। इसी कारण वो जॉर्ज को अपने फादर को कहती है, तो जॉर्ज कहता है कि मैं तुम्हारी इसमें तो कोई मदद नहीं कर सकता हूँ, लेकिन तुम खुद की मदद कर सकती हो। यानी कि वो अपनी बेटी को रिपोर्टर के पास जाने के लिए कहती है। जूलिया उस रिपोर्टर के पास जाती है, जिसके बाद अगली सुबह हम देखते हैं कि आइवन टीवी पे देख रहा था कि सभी लोग उनके लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे। मैक को भी यहाँ न्यूज मिल चुकी थी कि सारे जानवरों को फ्री करने की बारी आ चुकी है। देखते ही देखते अब यहाँ पे डॉक्टर्स पहुंच चुके थे जो कि इन जानवरों को फ्री कराने के लिए आ गए थे। स्निकर्स को भी बोला जाता है कि तुम्हें भी चलना होगा, लेकिन स्निकर्स तो कहाँ जा सकती थी क्योंकि वो एक पेट एनिमल थी। यहाँ पे मैक सभी एनिमल से मिलने के लिए आता है। आइवन रूबी को फ्री करा के बहुत खुश था कि फाइनली उसे एक बहुत अच्छी लाइफ मिलेगी जहाँ वो अपने जैसे जानवरों के साथ खुश रहेगी। और इसी के साथ में बॉब कहता है कि मुझे यहाँ से कोई बाहर फेंक दे, इससे पहले मैं ही चला जाता हूँ। आइवन अपना एक टॉय बॉब को देता है और कहता है कि मैं तुम्हें बहुत याद करूंगा। इसी के साथ यहाँ मैक मिलने के लिए आता है आइवन से और उसे अपनी सबसे पुरानी पिक्चर दिखाता है और कहता है कि क्या तुम्हें ये सब कुछ याद है। ये दोनों अपना एक इमोशनल मोमेंट शेयर करते हैं, जिसके बाद में मैक चला जाता है और अब आइवन को भी अपने घर जाने की तैयारी करनी थी। आइवन जब अपनी आंखें खोलता है तो एक व्हाइट कलर के रूम में था, जिसे देख के वो गुस्सा हो जाता है, जहाँ डॉक्टर कहती है कि तुम गुस्सा मत करो, तुम्हारा घर ये नहीं है। जिसके बाद में आइवन के लिए ये डोर खोल दिए जाते हैं जो कि एक अटलांटा का जू था, जिसे पूरी तरीके से वाइल्ड फॉरेस्ट की थीम दी गई है। आइवन ने काफी सालों बाद खुली जमीन पे अपना पैर रखा था, जहां वो और भी गोरिल्ला को देखता है और इसी के साथ एक पेड़ पे चढ़ने के बाद उसे हाथियों की आवाज आती है, जहाँ पे वो बेबी रूबी को देखता है और सोचता है कि उसने स्टेला के साथ किया हुआ प्रॉमिस पूरा किया, यानी कि रूबी एक जंगल में बड़ी होगी, ना कि एक बंद केज में। इसी के साथ मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है कि जूलिया ने बॉब को अडॉप्ट कर लिया है और अब बॉब भी एक पेट डॉग बन चुका है। यहाँ पे जूलिया और बॉब दोनों आइवन से मिलने के लिए आते हैं और इसी के साथ हमें मूवी के लास्ट में ये भी बताया जाता है कि ये सब कुछ एक रियल स्टोरी पे बेस्ड है, यानी कि आज से पहले 1973 के अंदर एक आइवन नाम का गोरिल्ला था जो कि तीन साल तक इंसानों के बीच में रहा और उसके बाद में तीस सालों तक केज में रहा, जहाँ पे उसने बहुत अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस दिए। ये वही पहला गोरिल्ला था जो कि पेंटिंग किया करता था, जिसके बाद में गोरिल्ला को फ्री कर दिया गया और उसे फॉरेस्ट में छोड़ दिया गया। बाकी की जिंदगी उसने वहीं बिताई। इसी के साथ गाइज ये मूवी यहीं पे खत्म होती है। तो गाइज आप सभी लोगों को ये the one and only Ivan कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।